Now today second topic is organo zinc compound ठीक है? Organo zinc means क्या हुआ आपका? Organo zinc में क्या होना चाहिए? Zinc metal is Z N when Z N is directly linked with carbon ठीक? ऑर्गेनो मीन्स क्या हुआ आपका? कार्बनिक मीन्स कार्बन से। तो इस तरीके का लिंकेज जिन कंपाउंड्स में मिलेगा that compounds are known as organo zinc compound means zinc और कार्बन के बीच में डायरेक्ट कोवेलेंट बॉन्ड क्या होना चाहिए? मिलना चाहिए, ठीक है? And one of the most important compound of organo zinc is di alkyl zinc कौन होता है आपका? Di alkyl zinc and di alkyl zinc is represented by R two Z N कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है आपका? Are to Z N और R is equal to alkyl group methyl ethyl लगते रहेंगे डिफरेंट आपका प्रोडक्ट मिल जाएगा, ठीक है? अब क्या हुआ देखो, ये डाई एल्किल जिंक कैसे बना? एक फ्रैंकलैंड साइंटिस्ट हैं, उन्होंने क्या किया था, थे, उन्होंने 1849 में वो बनाना चाह रहे थे एथिल रेडिकल। क्या बनाना चाह रहे थे? Ethyl radical. And for the generation of ethyl radical उन्होंने क्या किया, reaction of ethyl iodide C two H five I, ठीक है, आर आई जनरल मैंने दिखा रखा है। तो आर आई की रिएक्शन किसके साथ की इन्होंने? जिंक के साथ। तो चाह तो क्या रहे थे वो? एथिल रेडिकल बनाना, या एथिल के फॉर्म में लिखना चाहोगे तो ये लिख सकते हैं C two H five I plus Z N is equal to, क्या जनरेट करना था उनका motto, C two H five radical means ethyl radical, ठीक। तो उसको बनाने का अटेम्प्ट कर रहे थे एथिल रेडिकल रेडिकल को, लेकिन क्या हुआ आपका, जो उन्होंने देखा उनको फाइनली क्या मिला, एथिल रेडिकल तो मिला नहीं, जो उनको प्रोडक्ट मिला वो क्या मिला आपका, डाई एल्किल जिंक। क्या मिला आपका, जब रिएक्शन कंप्लीट हुई उनका उन्होंने एनालिसिस किया तो जो मिला आपका वो क्या मिला आपका, डाई एल्किल जिंक, ठीक है। तो कैसे होता है आपका डाई एल्किल जिंक, कैसे बनता है, जब alkyl iodide, R means alkyl and I means iodide, when alkyl iodide react with zinc in dry atmosphere, ठीक है। तो पहले क्या बनता है, जैसे ग्रिग्नार्ड की रिएक्शन आपने पढ़ी थी एल्किल हैलाइड की मैग्नीशियम के साथ, तो क्या बनता था आपका, एल्किल मैग्नीशियम हैलाइड। तो सेम यहाँ पर को क्या बनेगा, एल्किल जिंक आयोडाइड। क्या बनता है आपका, alkyl zinc iodide. And when two molecules from the two molecules of alkyl zinc iodide, one molecule of zinc iodide Z N I two remove हो जाता है, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा तो ऐसे लिखेंगे R Z N I, R Z N I क्या बन गया आपका, देखो ये जेड एन आई टू अलग हो गया, दिख रहा है जेड एन आई टू, बचा क्या are to Z N, क्या बना फिर आपका R two Z N plus Z N I two.
ठीक, तो ये रिएक्शन हुई और फाइनली उनको क्या मिला फिर आपका डाई एल्किल जिंक। ठीक है, अब कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज लिखी हैं। तो जो डाई एल्किल जिंक होता है कैसा होता है आपका, वॉलेटाइल लिक्विड होता है, ठीक, और वैसे क्या होता है आपका, इनफ्लेमेबल इन एयर होता है, ठीक है। साथ में क्या करता है, स्किन को क्या कर देता है, बर्न कर देता है, और जो इसकी स्मेल होती है वो अनप्लीसेंट स्मेल है। ये इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी है किसकी, normal di alkyl zinc compounds की, ठीक है। तो di alkyl zinc volatile liquid है, स्किन को बर्न कर देते हैं, इनफ्लेमेबल भी होते हैं वैसे इन एयर में, और कैसे होते हैं आपके, अनप्लीसेंट स्मेल इनकी होती है, ठीक। Now chemical properties of di alkyl zinc. <clears throat> तो क्या करते हैं आपका जो डाई एल्किल ये है जिंक है, इससे क्या करते हैं आपका quaternary carbon atom containing hydrocarbon बनाते हैं। क्वेटनरी कार्बन समझ में आता है, कार्बन जिसकी की क्या होंगे, वैलेंसी से क्या है आपका कार्बन कार्बन अटैच है, एल्केन है तो चारों होने चाहिए, ठीक है। एल्केन के केस में कार्बन से चार कार्बन अटैच होंगे, तो इस तरीके की चीज़ें सिंथेसाइज की जाती हैं एल्किल लिंक से। तो कैसे की जाती है देखो, this is क्या है, टर्शरी ब्यूटिल क्लोराइड। क्या है आपका, टर्शरी ब्यूटिल क्लोराइड। ये किसके साथ रिएक्शन कर रहा है देखो, डाई मेथिल जिंक। तो क्या हुआ आपका, एक मेथिल ने इस क्लोरीन को रिप्लेस कर दिया, समझ में आया, और एक क्लोरीन यहाँ आ गया, तो क्या बन गया फिर आपका सी सी एस थ्री, तीन तो दिख ही रहे थे, एक सी एस थ्री और आ गया, नियोपेंटेन बन गया। क्या बन गया आपका, नियोपेंटेन प्लस बचा क्या, सी एस थ्री, एक बच गया ना, दो थे, C S three Z N C L, C S three Z N C L. तो क्या बनता है आपका, क्वेटनरी कार्बन कंटेन यदि एल्केन बनाने होते हैं तो किस कौन से रिएक्शन से बनाते हैं आपके, डाई एल्किल जिंक की किसके साथ, ए, जो इसके कौन सा है आपका टर्शरी एल्किल जो भी होगा हेलाइट के साथ रिएक्शन की जाती है, ठीक है। Next one is reaction preparation of ketone. तो कीटोन कैसे बनेंगे आपके, देखो किसके साथ रिएक्शन करते हैं, एसिल क्लोराइड, ठीक है, plus di alkyl zinc is equal to ketone. Acid, acid का क्लोराइड क्या होता है, आर सी ओ सी एल, ये क्या होता है आपका एसिड का क्लोराइड। इसकी किसके साथ रिएक्शन करेंगे, डाई एल्किल जिंक, तो फिर से वही रिएक्शन होगी, सी एस थ्री यहाँ चला जाएगा, सी एल यहाँ पर आ जाएगा, ठीक। तो क्या बन जाएगा देखो, आर सी ओ, इसकी जगह सी एस थ्री, तो क्या बन गया R C O C S three plus क्या बचा, एक सी एस थ्री, एक जेड एन और C L, C S three Z N C L, ठीक। नेक्स्ट रिएक्शन, इसका एक एग्जाम्पल लिख रखा हमने, कौन सा, एसिटिल क्लोराइड, क्या नाम है इसका, एसिटिल क्लोराइड। इसकी रिएक्शन करिए डाई एथिल जिंक, तो क्या होगा भाई, ये जिंक एथिल यहाँ चला जाएगा और क्लोरीन यहाँ आ जाएगा, तो क्या बन जाएगा, C S three C O C two H five, C S three C O C two H five plus एक सी टू एच फाइव रहा, एक जिंक रहा और एक क्लोरीन आ जाएगा तो C two H five zinc chloride. समझ में आ रहा? तो क्या बन गया आपका कीटोन। कौन सा कीटोन बना? ब्यूटेनोन। तो यहाँ पर अलग अलग डेरिवेटिव रख के या यहाँ पर अलग अलग रख के तुम डिफरेंट वेराइटी ऑफ क्या बना सकते हैं, कीटोन बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट रिएक्शन है, कैसे करते हैं हम आपका long chain fatty acid. Long chain है फैटी एसिड मतलब ये लॉन्ग चेन वाला होना चाहिए और फैटी एसिड का मतलब आपका सी ओ एच, मतलब R C O H where R is equal to क्या होगा, लॉन्ग चेन एल्किल ग्रुप, ठीक है। तो कैसे करते हैं देखो, इसके लिए क्या किया जाता है, एल्किल जिंक क्लोराइड की ये भी बनता है आपका। वैसे क्या होता है देखो, एल्किल जिंक हेलाइड से जो हमने यहाँ पर बनाया था ना डाई एल्किल जिंक, उसका क्या करता है जब डिस्टिलेशन करते हैं, यहाँ पर बन रहा था ना आर जेड एन आई से क्या बन रहा था are to Z N, जब इसको गर्म किया जाता है, ठीक है, जब इसको गर्म करके इसका डिस्टिलेशन किया जाता है वैसे तब बनता है ये are to Z N, ठीक है। तो यहाँ पर को ये भी एग्जिस्ट करता कंपाउंड, ये नहीं है कि ये अनस्टेबल कंपाउंड है। इसको यदि ज़्यादा गर्म करेंगे या इसका वैक्यूम में हम जितना ज़्यादा क्या करते हैं डिस्टिलेशन करते हैं वैक्यूम में, उतना ज़्यादा are to Z N में कन्वर्ट हो जाता है। So this is alkyl zinc chloride plus इसके रिएक्शन कर रहे हैं एसिड क्लोराइड के साथ के ईस्टर के साथ। अब देखो क्या है आपका ईस्टर, तो जानते हो ना क्या होता है, क्या होता है R C O O R dash, ये क्या होता है आपका ईस्टर। अब हम कह रहे हैं इसका एसिड क्लोराइड डेरिवेटिव है, तो इसमें यहाँ पर वो कौन सा ग्रुप होना चाहिए, सी ओ सी एल। कौन सा ग्रुप, सी ओ सी एल, और यहाँ पर को कुछ भी ले लो C H two C O R dash. यदि देखो क्या होता, ये होता compound C S three C O O R dash, तो ये ईस्टर होता, एक हाइड्रोजन हटा के कौन सा ग्रुप लगा दो, एसिड क्लोराइड का। तो एसिड क्लोराइड क्या होता है, सी ओ सी एल, तो क्या बना C H two C O O R dash. तो इन दोनों की रिएक्शन जब करते हैं तो क्या बनता है, पहले कीटो ईस्टर बनता है। अभी रिएक्शन भी लिखेंगे, when alkyl zinc chloride react with acid chloride ester derivative then it gives keto ester which on Clemmensen reduction, Clemmensen reduction means reduction with zinc amalgam and H C L. किसके साथ रिएक्शन को कहलाता है, जिंक अमलगम और एच सी एल। और क्या काम होता है क्लीमेंसन रिडक्शन का काम होता है, it converts carbonyl compound into C H two. ठीक है, जहाँ पर सी ओ ग्रुप होगा, कौन सा वाला, कीटोनिक सी ओ, उसको किसमें कन्वर्ट करता है, सी एच टू में। कौन करता है आपका, ये एक बहुत ही जर्नल रिएक्शन है, zinc amalgam plus H C L. जब जिंक अमलगम और एच सी एल के एच जी यहाँ पर आता है, अमलगम्स कहलाते हैं, zinc amalgam plus H C L, in that case carbonyl compounds are converted into C H two. ठीक हो गया, तो this is known as Clemmensen reduction. तो क्या होगा, जहाँ सी ओ होगा सी एच टू में कन्वर्ट होगा, तो क्या बनेगा, लॉन्ग चेन ईस्टर बच जाता है। क्या बनता है, ईस्टर। और ईस्टर से एसिड कैसे बनता है, हाइड्रोलिसिस कर दोगे, तो हाइड्रोलिसिस करने पर क्या होगा, जो ईस्टर का बॉन्ड है वो टूट जाता है। ठीक, अब हम एग्जाम्पल से समझते हैं। देखो हमने क्या लिया, एल्किल जिंक क्लोराइड। तो जो भी एल्किल ग्रुप होगा, क्योंकि हमें लॉन्ग चेन लेना है तो हम लंबी चेन वाला एल्किल लेंगे। ठीक है, एल्किल जिंक क्लोराइड प्लस देखो ईस्टर क्या होता है, यहाँ सी एच थ्री का यहाँ पर हमने जो भी है एक एच हटा के सी ओ सी एल लगा दिया और सी एच टू का होल वाई, क्योंकि ये भी लॉन्ग चेन ले रहे हैं, C O C two H five, ठीक। तो रिएक्शन कैसे होगी देखो, ये सी एल की जगह क्या आ जाएगा, यहाँ से एल्किल ग्रुप आ जाएगा। ऐसी रिएक्शन हो रही सब जगह, ठीक है। जो क्या है आपका, जो ग्रिग्नार्ड है या जो सॉरी जो ये डाई एल्किल जिंक है उसका एल्किल ग्रुप सी एल की जगह जाता है, ठीक। तो ये क्या दिख रहा है, एल्किल जिंक क्लोराइड, ये एल्किल कहाँ जाएगा, इस सी एल की जगह चला जाएगा और सी एल यहाँ पर आ जाएगा। क्या बन गया फिर आपका, ये तो आपको दिख रहा होगा Z N C L two अलग हो गया, बचा क्या देखो ये ऐसा ही रहा C S three C H two का एक्स किससे लिंक हो गया, इस कार्बन से, सी ओ सी एच टू का whole Y C O C two H C two H बाकी सब ऐसा ही रहा, ये यहाँ चला गया और ये यहाँ आ गया, plus Z N C L two अलग हो गया, ठीक। नेक्स्ट है आपका Clemmensen reduction. What does it mean, this reducing agent, ठीक है, रिड्यूस किसको करेगा, reduce this carbonyl group to C H two group. तो क्या बचा देखो, C S three C S two whole X ऐसा ही रहा, जहां पर ये सी ओ था दिख रहा, उसकी जगह पर क्या दिखाई दे रहा है अब आपको, सी एच टू, क्या दिख रहा है आपका, सी एच टू। बाकी जो जैसा था ऐसा का ऐसा ही लिख देंगे, तो क्या बन जाता है, ईस्टर, ठीक। एंड फाइनली जब ईस्टर का क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस करेंगे, मीन्स वाटर के साथ रिएक्शन कराएंगे, तो क्या होगा, जो सी ओ जहां पर को भी C O O C two H five था, बाकी तो आगे का जैसा था ऐसा ही रहेगा, इसका हाइड्रोलिसिस करेंगे तो ये बॉन्ड ब्रेक होगा, ठीक है, क्या हो जाएगा इधर ओ एच और इधर एच, तो क्या बन गया सी ओ ओ एच और C two H five O H, ठीक है, प्लस लिख भी दो यहाँ पर C two H five O H, तो लॉन्ग चेन फैटी एसिड बन गया, ठीक है। तो ये कौन सी रिएक्शन है फिर आपकी, लॉन्ग चेन फैटी एसिड्स बनाते हैं किससे, डाई एल्किल जिंक से, ठीक। Last this reaction Reformatsky reaction and it is very important, ये पूछी जाती है। डाई एल्किल जिंक में यदि इसको सबसे ज़्यादा कुछ पूछा जाता है तो यही रिएक्शन पूछी जाती है, ठीक है। होती क्या है देखो ये reaction, the reaction of aldehyde और ketone with alpha bromo ester. Ester तुम जानते हो क्या होता है, R C O O R dash, ठीक। जब यहाँ का जो भी कार्बन होगा उसमें से क्या करेंगे, जैसे माना एक ईस्टर का एग्जाम्पल ले लो, C S three C O R dash, ये भी ईस्टर है, ठीक है, C S three C O R dash, ठीक। इसकी क्या करेंगे, एक एच हटा के क्या लगा दो इसमें, ब्रोमीन, तो ये क्या कहलाएगा, अल्फा ब्रोमो ईस्टर, मतलब क्या एग्जाम्पल हो जाएगा, B R C H two C O O R dash, तो ये है अल्फा ब्रोमो ईस्टर, ठीक है। तो किसकी, when aldehyde और ketone react with alpha bromo ester, ठीक, कहाँ पर, in the, in zinc with zinc metal, ठीक, इन ड्राई ईथर।
जिंक मेटल भी इसमें पार्टिसिपेट करती है, किसमें? ड्राई ईथर और ड्राई बेंजीन, ठीक। तो पहले क्या बनता है, एक ऑर्गेनो जिंक कंपाउंड बनता है। क्या बनता है? ऑर्गेनो जिंक कंपाउंड बनता है। ये ऑर्गेनो जिंक कंपाउंड पहले मतलब इन दोनों की रिएक्शन होती है, किन दोनों की? Alpha bromo ester plus zinc metal, क्या बनाएँगे? Organo zinc. Then this organo zinc compound react with this carbonyl compound, इसलिए लिखा है, ठीक है। एल्डिहाइड और कीटोन जो भी होगा उससे रिएक्शन करेगा, एक क्या बनेगा? एडिशन प्रोडक्ट बनेगा, एंड फाइनली एच सी एल के साथ रिएक्शन करेंगे तो बीटा हाइड्रोक्सी ईस्टर्स बनते हैं। बीटा ब्रोमो ईस्टर से क्या बन, अल्फा ब्रोमो ईस्टर से क्या बनते हैं? Beta hydroxy ester. कैसे रिएक्शन होती है देखो, ये एग्जाम्पल मैंने एक simplest type of bromo ester का ले रखा है, अल्फा ब्रोमो ईस्टर, ठीक, यही मैंने लिख दिया फिलहाल, B R C H two C O O C two H five. इसकी किसके साथ रिएक्शन करेंगे? जिंक के साथ। तो जिंक क्या होती है? इंसर्ट हो जाती है इन दोनों के बीच में, ब्रोमीन और आ, कार्बन के बीच में। तो क्या बन जाएगा देखो, बी आर जेड एन, बाकी जैसा था C S two C O C two H five, C S two C O C two H five same रहेगा। तो ये ऑर्गेनो जिंक का कंपाउंड है क्योंकि इसमें जिंक कार्बन से क्या है आपका डायरेक्टली लिंक है, ठीक है। अब क्या होता है आपका, इसकी कार्बोनिल कंपाउंड के साथ रिएक्शन होगी तो ये बॉन्ड कैसे क्लीव होगा, ऐसे होगा, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई है, ये कैसा हो जाएगा नेगेटिव, ये कैसा हो जाएगा पॉजिटिव, ठीक है। अब यहाँ से ये बॉन्ड क्लीव होता है, कैसे होगा फिर, मेटल हमेशा कैसी रहती है पॉजिटिव, और ये कैसा रहता है नेगेटिव। तो क्या होगा, ये डेल्टा पॉजिटिव समझ लो और ये डेल्टा नेगेटिव, तो ये पॉजिटिव कहाँ जुड़ेगा, ओ में। तो क्या बनेगा देखो, O Z N B R, और ये सी एच टू वाला कहाँ जुड़ेगा आपका, ये नेगेटिव है, ये कार्बन से जुड़ेगा, मतलब इससे जुड़ेगा, ठीक। तो क्या बना देखो, ये आर ऐसा ही रहा, ये सी ऐसा ही रहा, ये एच मैंने नीचे दिखा दिया एच, ये क्या हो गया डबल का क्या हो गया ये सिंगल बॉन्ड, और ये क्या बना जेड एन बी आर, ठीक। आगे को क्या हुआ, single bond C H two C O O C two H five, और फाइनली जब हम इसके किसके साथ रिएक्शन की, एच सी एल के साथ रिएक्शन किया, तो ये बॉन्ड क्लीव होता है और यहाँ क्या आ जाता है एच और यहाँ सी एल, मतलब जो ये बॉन्ड क्लीव होगा ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका, ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा। और क्या बनते हैं फिर आपके, this is alpha and this one is beta. Beta में कौन सा ग्रुप है, ओ एच, तो बीटा हाइड्रोक्सी ईस्टर्स क्या बनते हैं फिर आपके, बीटा हाइड्रोक्सी ईस्टर। ये रिएक्शन क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो ये बीटा हाइड्रोक्सी ईस्टर बन रहा है वो क्या होता है, कई नेचुरल प्रोडक्ट की जब हम सिंथेसिस करते हैं, कई ऐसे कंपाउंड है जो कि कहाँ से मिलते हैं आपके, नेचर से मिलते हैं, उनकी जब हम क्या करते हैं आपका सिंथेसिस करते हैं तो वहाँ पर को क्या होता है, ये स्टार्टिंग मटेरियल की तरह यूज़ होता है, ठीक है। किसकी तरह, स्टार्टिंग मटेरियल, मतलब इसको बनाने में इसका यूज़ किया जाता है, इसलिए ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है, इसको अच्छे से समझ लेना। अल्फा ब्रोमोइस्टर जिंक के साथ रिएक्शन करता है, जिंक इंसर्ट हो जाती है किसके बीच में, ब्रोमीन और कार्बन के बीच में, ये ब्रोमीन और कार्बन के बीच में जिंक इंसर्ट हो जाती है। Then carbonyl के साथ सिंपल रिएक्शन है, सी डबल बॉन्ड है, वो कैसे होगा, ओ में नेगेटिव कार्बन में पॉजिटिव, तो यहाँ से क्या टूटता है, Carbon zinc bond, zinc positive, carbon negative, negative को पॉजिटिव से जोड़ दो, पॉजिटिव को नेगेटिव से जोड़ दो, फिर एच सी एल के साथ रिएक्शन करते हैं या हाइड्रोलिसिस करते हैं तो ये बॉन्ड क्लीव हो जाता है और क्या बन जाता है, ये ओ एच में कन्वर्ट हो जाता है। तो जो बना प्रोडक्ट है that is beta bromo ester. और ये फाइनल हो गया तुम्हारा ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड, ठीक है। इसमें सबसे ज़्यादा एक ऑर्गेनो जिंक में तो यही पूछा जाता है, रिफॉर्मेटस की रिएक्शन पूछी जाती है, और ग्रिग्नार्ड में से कुछ भी पूछ सकते हैं, ग्रिग्नार्ड को बनाने की सिंथेसिस पूछ सकते हैं, ग्रिग्नार्ड के रिएक्शंस पूछ सकते हैं, या ग्रिग्नार्ड को बनाने के लिए क्या प्रिकॉशंस किए जाते हैं वो पूछा जाता है। इस तरीके के क्वेश्चंस तुम्हारे पेपर में आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगले टाइप।